पाकिस्तान और अफगानिस्तान पड़ोसी मुल्क हैं लेकिन दोनों देशों के संबन बीते सालों में नरम गरम रहे हैं अफगानिस्तान लगातार आरूप लगाता रहा है कि वहाँ आतंकवाद और हिंसा फैलाने में पाकिस्तान का हांत रहा है जबकि पाकिस्तान इन आरोपों को बेबुनियाद करार देता रहा है तो ऐसे में जब नेटो सेना की वापसी के बाद वहां तालिबान दोबारा सर उठा रहा है तो इससे पाकिस्तान अफगानिस्तान के रिष्टे कैसे प्रभावित होंगे इन ही सब बातों की चर्चा आज कवर स्टोरी में अफगानिस्तान की राजनीती में पाकिस्तान का खासा असर रहा है क्योंकि भौगॉलिक, सामाजेक और सांस्कृतिक रूप से इन दोनों देशों में काफी समानता है अफगानिस्तान के कई संगचनों और तालिबान पर भी पाकिस्तान का कथित तोर पर प्रभाव है अब तालिबान देश के कई राकों में कबजा करने का दावा कर रहा है तो पाकिस्तान फिर सर्चर्चा के केंद्र में है अफगानिस्तान में हो रही ताजा गतेवेदियों का पाकिस्तान पर ऐसे में क्या असर पड़ेगा देखे वीवी सी समधा था दा शुमाला जाफरे की रिपोर्ट अमरीका के राश्रपती जो बाइडने के इस एलान के बाद से अफगानिस्तान ही नहीं बलके पाकिस्तान में भी हल चल है पहले पाकिस्तान के दबाओ पर अफगान तालिबान ने अमरीका और काबल सरकार के साथ मित्र देशों की सेना के निकलने के बाद सुला से मामला तै करने पर बातचीत शुरू की थी लेकिन फौजे निकालने के अमरीकी एलान के साथ ही जब तालिबान ने तेजी से मुखतलिफ इलाकों पर कब्जा करना शुरू किया तो दबाओ एक बाद फिर इसलामबाद पर आया अमरान खान ने इस तक्रीर से पहले अमरीकी चैनल को इंटर्व्यू में ये भी कहा था कि पाकिस्तान आएदा अमरीका को अफगानिस्तान में आपरेशन के लिए अपने फौजी अड़े नहीं देगा फिलहाल पाकिस्तान की ऑफिशली स्टेटिक पॉलिसी यही है कि वो अफगानिस्तान में किसी एक धड़े की हमायत नहीं करेगा वो अपनी जमीन अफगानिस्तार के खिलाफ और अफगानिस्तार की जमीन को अपने किलाफ इस्तमाल होने नहीं देगा और अफगान अवाम अपने लिए जो फैसला भी करेंगे उसे कबूल करेंगा लेकिन ये معاملہ इतना सादा नहीं है यही वज़ा है कि अमरीकी दबाव को बुरा समझते हुए भी पाकिस्तान बाचीट से अफगान मसले का हल निकालने के लिए अपनी मुमिका निभाने पर मजबूर है अफगानिस्तान में सक्रिय आतंकी ग्रूप जैसे टी टी पी, जे यूए, एटी आइम, दाइश और अलकाइदा को वहां पनपने का मौका मिल जाएगा तो सुरक्षा के लिहाद से ये बड़ा चैलेंज है साथ ही पाकिस्तान में बड़ी मात्वा में रिफ्यूजी आ सकते हैं क्योंकि दोनों देशों की सीमाय लगी हुई है और कई मायनों में हम एक जैसे हैं सरकार हद चुनावती के लिए तैयार है लेकिन हमारा पहला फोकस है कि ऐसे हालात की नौबत ही नाए काबूल हकूमत के इसलामबाद पर अफगान तालिबान के समर्थन के आरूप भी पाकिस्तान के लिए सरदर्द बने हुए है पाकिस्तान ने ये एलान भी किया है कि अगर हालात ज्यादा बिगड़े तो वो अपना बॉर्डर बंद कर देगा यहां खौफ ये भी है कि अगर तालिबान काबूल पर काबिस हुए तो पाकिस्तान में आतंक तवाद बढ़ सकता है और अगर अफगानिस्तान में अमन ना हुआ तो चाइना पाकिस्तान एकनॉमिक कोरिडोर की सेंट्रल एशिन स्टेट्स तक बढ़ाती का मनसूबा भी काम्याब नहीं होगा और अगर तालिबान ने जंग करके काबूल में हकूमत बना ली तो क्या पाकिस्तान इसे स्वीकार करेगा या नहीं ये भी एक मुश्किल फैसला होगा शुमाईल जाफरी बीबीसी नियूज इसलामबाद एक अशांत अफगानस्तान से पाकिस्तान को क्या खत्रा हो सकता है तालिबान सत्ता में आया तो अफगानस्तान और भारत के रिश्टे कैसे होंगे ऐसे ही सवालों पर बीबीसी समवादाता शुमाईल जाफरी ने बात की रुस्तम शाह मुहम्मद से जो अफगान मामलों के जानकार है और अफगानिस्तान में पाकिस्तान के राजदूद रह चुगे है पाकिस्तान पे ऐसरात तो जरूर होंगे बॉर्डर अनसेफ होगा हो सकता है कुछ रेफुजीज यहां पे आजाएं इतनी तादाद में नहीं जितने लोग बावर कर रहे हैं लेकिन कुछ न कुछ रेफुजीज आ जाएंगी अगर खान जंगी फुल स्केल खान जंगी शुरू हो गई और खान जंगी क्यों शुरू होगी खान जंगी शायद इसली शुरू होगी लेकिना कि मिलिटेरली कब्जा कर लेते तालिबान तो फिर भी पाकिसान को तस्लीम करना चाहिए। उनको तस्लीम करना होगा उनके साथ डील भी करना होगा क्योंकि रस्ता कोई दूसरा कोई रस्ता नहीं है। जो भी हुकमत वहां बनती है चाहिए जिस तरह बने पाकिसान क उनको साथ डील कर आई और इससे पाकिस्तान और अमरीका के रिश्च्तों के ओ पर क्या अमरीका की लिए असले साथ छीन है पाकिस्टान के साथ तालुकात मैं समझत हौके इसके बाउजूद जारी रहेंगे वह- एक-दूसरा chapter है कि Pakistan चीन के जितना करीब होता जाता है वो सी-पक्ट जतना कामियब होता जाता है. अमरीका से शाइद इतनी बर्टी जाएगी. क्या तालिबाण, अफगान तालिबाण पाकिसां के कंट्रोल में हैं? कंट्रोल में बिल्कुल नहीं है इन्फ्लिएंस जरूर है क्योंके कितने जमाने से यहां रहते हैं तो वो इन्फ्लिएंस है वो लेवरेज है वो पाकिसान इसे माल करता है लेकिन जो उनके कोर इशूस हैं उन पे वो पाकिसान की बात मानने के लिए तयार नहीं है पाकिस्तान को हमेशा कि बड़ी मदद की है, बड़ी इंवेस्मेंट उन्होंने की है, जो भी वह हकूमत बनीगी हिंदुसान के साथ, एरान के साथ, संट्रिलेशिया के लों के साथ, पाकिसान के साथ, चीन के साथ, उनके तालुखात होंगे. पाकिसान ये मुतालबा करेगा और ये मुतालबा उस हुकूमत को मानना पड़ेगा कि अफगान सरजमीन कोवर्टली या ओवर्टली पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमान नहों नहीं दी जाए पाकिस्तान किस हद तक त्यार है रिफ्यूजी इंफ्लक्स से निबटने के लिए मैं नहीं समझता कि अतने लौकों की तताद में लोग आएंगे को जाए हो सकता है 1 लग़ी लगडं़ आघा जाए लेकिन उन को बार्डर पर वुकिया जाएगा मैं नहीं समझता कि उननको अंतर से इससरफ ज्यादा दूर तक आने दिया जाएगा या तो यह होगा कि अफगान बार्डर के अंदर उनको बसाए जाए और यूएन सिस्टम उनकी रुख करे लुक आफटर करे और या अगर बाज नागुजीर वजूहात की बिना पर यहाना चाहें सिक्यूरिटी को जासे और अफगानिस्तान में बिगड़ते हालात की बीच अमेरिकी मीडिया संस्थानों ने अपने लिए काम करने वाले अफगान पत्रकारों को अमेरिका लाने के लिए राश्चुपती जो बाइडन को पत्र लिखा है CNN, New York Times और Washington Post समेत का इस संस्थानों ने लिखा है कि विदेशी सैनेकों के हटने और तालिबान का प्रभाव बढ़ने के कारण अफगानिस्तान में मौजूद पत्रकारों को तुरंत मदद की जरूरत है ऐसी योजना पहले इराक के लिए भी लाई गई थी अफगानिस्तान में अपनी सेना के लिए काम कर चुके अनवादकों को भी अपने हां अमेरिका ला रहा है